Haldwani के MBPG College में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से जुड़े छात्र छात्राओं शनिवार को धरने पर बैठ रहे हैं और आपको ये भी बता दें कि तब से ही वो धरने पर बैठे हुए हैं। शुक्रवार को कॉलेज में हुए लाठीचार्ज के विरोध में सीओ सिटी को हटाने की मांग को लेकर ये छात्र धरने पर हैं। स्नातक प्रथम वर्ष में प्रवेश से वंचित सभी छात्रों को दाखिले दिए जाने की मांग को लेकर कॉलेज में शुक्रवार को बवाल हो गया और आठ घंटे तक कॉलेज परिसर में अराजकता का माहौल बना रहा। गुस्साए छात्रों ने प्रवेश प्रक्रिया जबरन बंद करवाने के साथ ही कॉलेज के दफ्तर और कक्षाएँ बंद करवा दी। परीक्षा विभाग में तोड़फोड़ की गई। दो छात्र डीजल लेकर कॉलेज की तीसरी मंजिल पर छत पर चढ़ गए और आत्मदाह करने की कोशिश करने लगे। इससे कॉलेज परिसर में भगदड़ सी मच गई और एक छात्र की जहर खाने की धमकी से बवाल बढ़ गया। पर आपको ये भी बता दें कि इसको लेकर छात्रों को पुलिस ने लाठियाँ बरसाकर खदेड़ा तो वे कॉलेज के मुख्य गेट पर धरने पर बैठ गए। छात्रों ने सीओ की गाड़ी को कॉलेज में अंदर आने से भी रोक दिया। इस पर पुलिस को फिर से छात्र नेताओं पर हल्का बल प्रयोग करना पड़ा। छात्रों ने नेशनल हाईवे पर जाम लगा दिया था और वहीं पुलिस ने भी लाठियों से दर्जन भर लोगों को जो वहाँ से छात्र थे उन्हें हटाने की कोशिश की, जिससे कई छात्र चोटिल भी हो गए हैं। एक छात्र गौरव संबल को उसके साथियों ने निजी अस्पताल में भर्ती करवाया है और बाद में गुस्साए छात्रों ने प्राचार्य को कक्ष में ही बंधक बना दिया और तीन घंटे बाद शाम पाँच बजे उसे मुक्त किया गया। कानपुर में जीका वायरस के मामले बढ़ रहे हैं, जिसे देखते हुए अब उत्तराखंड में भी स्वास्थ्य विभाग द्वारा अलर्ट जारी कर दिया गया है। इसके तहत जीका और नोरोवायरस को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। देहरादून से अभी अस्पतालों को अलर्ट पर रखा गया है। कानपुर में जीका संक्रमितों की संख्या 108 हो गई है और अभी तक प्रभावित क्षेत्रों को 116 मच्छरों के सैंपल जाँच के लिए भेजे गए हैं। देहरादून के मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर मनोज उप्रेती का भी कहना है कि शुक्रवार को ही केरल के किसी कॉलेज के छात्रों का नई किस्म के वायरस से बीमार होने का पता लगा है और जिसमें मरीज को पेट संबंधी परेशानियाँ हो रही हैं। वहीं कानपुर में भी जीका वायरस के केस बढ़ रहे हैं और आपको ये भी बता दें कि डॉक्टर का कहना है कि इन परिस्थितियों को देखते हुए देहरादून जिले में सभी अस्पतालों को अलर्ट जारी कर दिया गया है। बाहर से खासकर केरल, कानपुर आदि जगह से आने वाले मरीज जिनमें इस तरह के लक्षण दिखाई दे रहे हैं वो ओपीडी में आते हैं, तो ऐसे मरीजों का नाम, पता और मोबाइल नंबर जरूर नोट करवाने के लिए कहा गया है ताकि ऐसे मरीजों की मॉनिटरिंग की जा सके। साथ ही अगर उन्हें भर्ती करने की जरूरत पड़ती है तो उन्हें अस्पताल में भर्ती भी करवाया जाएगा।
आपको बता दें कि अगर किसी तरह का बुखार, सर्दी, खांसी, जुकाम, सांस लेने में दिक्कत और पेट में गड़बड़ी जैसे लक्षण हो तो बिना डॉक्टरी सलाह के कोई भी दवा ना लें, ना ही बिना डॉक्टर की सलाह के दवा दुकान से खरीदें। विशेषज्ञ डॉक्टर को दिखाने और जरूरी जांचें करवाने के बाद ही डॉक्टर की सलाह लें और उसके बाद ही दवा लें। आपको ये भी बता दें कि बताया ये भी जा रहा है कि एक निजी अस्पताल में भर्ती सत्रह वर्षीय किशोरी में जीका से मिलने से उसके लक्षण जो मिले हैं उसमें चिकित्सकों की सलाह पर उसकी जांच कराई गई है। सैंपल दिल्ली भेजा गया है और जिसकी रिपोर्ट नेगेटिव आई है। किशोरी को कोई ट्रेवल हिस्ट्री भी नहीं बताई जा रही है।